अब नेक्स्ट टॉपिक हमारा आ जाता है डेटा टाइप्स। तो डेटा टाइप्स से समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि डेटा क्या होता है। सो जैसे हमें सिम में मिलता है जो 1.5 GB data, 2 GB data, क्या ये वाला डेटा है? नहीं, वो भाई इंटरनेट का डेटा है। ये डेटा कौन सा डेटा है जो हमने एकदम छोटी क्लास में हमने डेफिनेशन पढ़ी थी, रॉ फैक्ट्स एंड फिगर्स। अब डेटा समझ लो कोई भी डेटा या कोई भी इंफॉर्मेशन हमारी डेटा होती है। सो अलग अलग टाइप की इन्फॉर्मेशन होती है, वो कैसी भी हो सकती है। अब जैसे अगर मैं बोलूँ कोई टेक्स्ट फाइल है, कोई गेम है, कोई वीडियो है, ये अलग अलग टाइप के डेटाज है ना, बट ये बहुत बड़े लेवल पे हैं। तो हमें काम करना है छोटे लेवल के डेटास पे। हमारे छोटे लेवल के डेटा कैसे होते हैं, हमारा नंबर हो गया, हमारे अल्फ़ाबेट्स हो गए, इन पे काम करना है। तो सबसे पहला हमारा है इंटीजर, इंट, जिसको हम इंट बुलाते हैं। सो इंटीजर क्या होता है पता ही है यार, integer positive negative numbers, integer. Floating points, floating points को हम बोलते हैं फ्लोट। जो इनके ब्रैकेट में नाम है ना, ये हम इनको बुलाते हैं प्रोग्रामिंग के अंदर, लैंग्वेज में हम इन्हें ऐसे लिखेंगे। फ्लोटिंग पॉइंट क्या होते हैं? फ्लोटिंग पॉइंट आपके प्रोग्रामिंग में मतलब होता है जो हमारे डेसिमल नंबर्स होते हैं, वो आपके फ्लोटिंग पॉइंट्स या फ्लोट होते हैं। तो इंट के अंदर खाली क्या आएंगे नंबर, -1, -2, +1, +3, ये आएंगे इंट के अंदर। बट फ्लोट के अंदर पॉइंट वाले नंबर भी आ जाएंगे सारे, चाहे वो माइनस में हो चाहे वो प्लस में हो। बूलियन क्या होता है हमारा? बूलियन, बूल हमारी वो वैल्यूज़ होती हैं जिनकी खाली ट्रू या फॉल्स वैल्यू होती है, 11th में पढ़ा था। स्ट्रिंग्स क्या होती हैं? स्ट्रिंग हमारी STR को प्रोग्रामिंग में लिखेंगे। स्ट्रिंग मैंने बताया था सेंटेंसेज होते हैं, बाकी स्ट्रिंग तो आगे बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ना है और ये आगे के तीन भी हमें डिटेल में पढ़ने हैं। सो अभी के लिए लिस्ट बता दूँ तो क्या होता है, लिस्ट के अंदर काफ़ी सारे नंबर्स होते हैं, सिमिलरली टपल में भी काफ़ी सारे नंबर होते हैं और डिक्शनरी में कुछ डिक्शनरी वाला हिसाब होता है, ये सारा हम आगे पढ़ेंगे। अब इनके आगे कुछ कुछ लिखा हुआ है, ये इम्यूटेबल, इम्यूटेबल, ये क्या होते हैं, तो ये देखते हैं इम्यूटेबल और म्यूटेबल का मतलब क्या है। ये आपको याद रहना चाहिए कौन सा म्यूटेबल होता है और कौन सा इम्यूटेबल होता है। सो म्यूटेबल वेरिएबल और इम्यूटेबल वेरिएबल समझने से पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि ये वेरिएबल क्या होता है। तो जब भी हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं तो प्रोग्राम के अंदर हमें कुछ वैल्यूज़ यूज़ करनी होती है और ये जो वैल्यू होती है मेमोरी के अंदर स्टोर होती है। अब मान लो आपकी रैम जो है वो 8 GB की है, तो 8 GB मतलब हमारा 800 करोड़ बाइट्स हो गया और हमारा एक इंटीजर का साइज़ होता है छोटा सा 4 बाइट्स। तो इतने बड़े मेमोरी के अंदर हमारी जो 4 बाइट है खो जाती है। तो इस चीज़ से बचने के लिए हम क्या करते हैं, मेमोरी के अंदर जाके एक थोड़ी सी मेमोरी रेंट पे ले लेते हैं जितनी हमें चाहिए होती है। उस मेमोरी को हम कुछ नाम दे देते हैं और उसके अंदर वो वैल्यू डाल देते हैं। अब इतनी बड़ी मेमोरी के अंदर मेरी वैल्यू का नाम मुझे पता है, तो जब भी मैं वो नाम यूज़ करूँगा तो मेरी मेमोरी मेरे को मिल जाएगी। तो और ये इतना कुछ python हमारे लिए कर देती है, हमें बस एक सिंपल सेंटेंस लिखना होता है, that is a equals to 5। तो यहाँ पे आप देखोगे तो दो हमारे वेरिएबल्स हैं, एक वेरिएबल है हमारा रोल नंबर और नेम। रोल नंबर की वैल्यू यहाँ पे डाल रखी है 41 और नेम में डाल रखा है हर्ष। तो रोल नंबर जो है वो इंट टाइप का है, इंटीजर इंट होता है। और नेम मैंने बताया था ये सेंटेंस दिख रहा है, ये कैसा है हमारा स्ट्रिंग टाइप का है, str। तो जो python है वो हमारा डायनामिक टाइपिंग भी अलाउ करता है। डायनामिक टाइपिंग क्या होती है, अगर मैंने a equals to 5 एक बार कर दिया और अगर मैं इसके बाद a को चेंज करना चाहूँ, जैसे मैं a को चेंज करना चाहूँ हेलो में, तो अब ये पहले इंट था, और अब ये कैसा बन गया, अब ये स्ट्रिंग बन गया। तो मैं इंट से स्ट्रिंग में आ सकता हूँ। काफ़ी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में हम ये चीज़ नहीं कर सकते। अगर मैंने ए को 5 कर दिया तो आगे मेरे को ए को नंबर ही देना पड़ेगा कोई, बट यहाँ पर ये डायनामिकली अपने आप को टाइप चेंज कर लेता है, डेटा टाइप को चेंज कर लेता है। अब देख लेते हैं म्यूटेबल और इम्यूटेबल वेरिएबल्स क्या होते हैं। तो जो म्यूटेबल वेरिएबल्स होते हैं वो थोड़े से मस्त टाइप के होते हैं, और जो इम्यूटेबल वेरिएबल्स होते हैं ये थोड़े से ऐसी खड़ूस से टाइप के होते हैं। तो अगर मैं एक इम्यूटेबल वेरिएबल को बोलूँगा कि मेरे को तेरे अंदर की वैल्यू चेंज करनी है, तो जो उसके अंदर वैल्यू होगी वो थोड़ी सी ज़िद्दी होगी, वो कहेगी मैं बाहर नहीं आ रहा, तो हम इसके अंदर दूसरी वैल्यू नहीं डाल सकते। तो हमें क्या करना पड़ता है, जो हमें दूसरी वैल्यू डालनी है उस वैल्यू को कहीं और डालना पड़ता है और उस जगह को हमें वापस से ए नाम देना पड़ता है। तो ये हमारे होते हैं इम्यूटेबल वेरिएबल, जिनकी जो वैल्यू होती है वो जिद्दी होती है। बट म्यूटेबल वेरिएबल कैसे होते हैं, जिसकी वैल्यू को अगर हम बोलेंगे कि हम तुझे निकाल के कोई और वैल्यू डालना चाहते हैं तो वो ईजिली चेंज हो जाती है। तो हमारे म्यूटेबल में आपका एग्जांपल था लिस्ट का और डिक्शनरी का। लिस्ट के अंदर मैंने बताया था बहुत सारे नंबर्स होते हैं, तो अगर मेरे को इनमें से कोई एक नंबर चेंज करना है तो मैं उसे बाहर निकाल के उसके अंदर नया नंबर डाल सकता हूँ। बट अगर कोई इंटीजर है, इंटीजर कैसा है, इम्यूटेबल, यानी ये ज़िद्दी होगा। तो अगर कोई इंटीजर की वैल्यू है is equals to 5, अगर मेरे को इस वैल्यू को चेंज करना है तो ये 5 बाहर नहीं आएगा, ये थोड़ा सा जिद्दी है। तो मेरे को क्या करना पड़ेगा, अगर मेरे को इसके अंदर 10 डालना है तो मेरे को 10 कहीं और डालना पड़ेगा और इस जगह को ए नाम देना पड़ेगा। तो अब ए इक्वल टू 10 हो गया। तो अब कुछ टर्म्स देख लेते हैं, ये टर्म्स हमने क्लास 11 में पढ़ी थी, तो यहाँ पे एक बार इसको समराइज करके जल्दी से रिकॉल कर लेते हैं, और जिनको नहीं पता वो यहाँ पर देख लेना कौन सी टर्म क्या होती है। तो सबसे पहले अगर हम देखें इंडेंटेशन क्या होता है, तो इंडेंटेशन का मतलब होता है कि जो भी हम यहाँ पर एक गैप देते हैं ये हमारा इंडेंटेशन होता है। ये गैप देना ज़रूरी होता है क्योंकि ये डिफाइन करता है कि इस पर्टिकुलर चीज़ के अंदर कौन कौन सी चीज़ है। तो जितनी भी चीज़ ऐसे आगे होंगी वो हमें समझ आ जाएगा कि वो इस वाली लाइन के अंडर आती है। अब जो भी ये लाइन होती है वो लाइन नहीं होती, वो हमारे ब्लॉक्स होते हैं। सो ये जो हमारे ब्लॉक्स होते हैं वो ऐसे ही डिनोटेड है, इनके आगे कॉलन होता है और इसके बाद जितनी भी चीज़ होती है वो हम ऐसे इंडेंट करके लिखते हैं, आगे से थोड़ा सा गैप देके। अब ये चीज़ है क्या, ये डेफ इंडिया क्या है, डिफाइन इंडिया है। ये डेफ का मतलब होता है डिफाइन। डिफाइन किसको करा है हमने, हमें एक फंक्शन को डिफाइन करा है। सो इंडिया अब एक फंक्शन बन चुका है, फंक्शन का पूरा चैप्टर है, उसको ध्यान से पढ़ेंगे। तो भाई यहाँ पर python की क्लास चल रही है या फिर सोशल मीडिया चल रहा है, ये हैशटैग क्यों यूज़ हो रहे हैं। तो ये हैशटैग हैशटैग नहीं है, ये हैश है जो यूज़ होता है हमारा कमेंट में। अब कमेंट क्या होता है, प्रोग्राम के अंदर हमें अगर कोई ऐसी चीज़ लिखनी है जो हम चाहते हैं कि ये प्रोग्राम की तो नहीं है, बट अगर कोई हमारा प्रोग्राम पढ़े तो उसको पढ़ने में आ जाए। तो जब भी हम हैश लगाते हैं ना, तो जब भी इसके ऊपर कंपाइलर इसको पढ़ने आता है तो वो इस वाली लाइन को इग्नोर कर देता है, यानी कि प्रोग्राम को तो पढ़ने में नहीं आएगी, बट हम जैसा अगर कोई ह्यूमन इसको पढ़ेगा जाके तो यहाँ पे लिखी हुई दिख जाएगी। तो अगर कोई बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है उसके अंदर बहुत सारे अलग अलग कंपोनेंट्स होते हैं, तो हम लिखने के लिए कि कौन से कंपोनेंट का क्या काम है, हम हैश यूज़ करके लिख देते हैं कि this component does this, इसका क्या काम है। वेरिएबल अभी हमने पढ़ा, वेरिएबल क्या होते हैं, हम मेमोरी के अंदर कुछ नाम दे देते हैं। तो यहाँ पर ए को कुछ नाम दिया है, उसके अंदर वैल्यू डाली है। सिमिलरली बी को भी एक नाम दिया है, उसके अंदर कुछ वैल्यू डाली है। सो हमारे यहाँ पर दो वेरिएबल हैं, ए और बी। एक्सप्रेशन क्या होता है, एक्सप्रेशन कोई भी ऐसी लाइन या कोई भी ऐसी चीज़ जिसकी कुछ वैल्यू हो। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ए इक्वल्स टू 5, ये एक लाइन है बट इसकी कुछ वैल्यू नहीं है, ये तो बस एक क्या है, असाइनमेंट हो रहा है। बट अगर हम यहाँ देखें ए प्लस 3, ये एक लाइन है और इसकी कुछ वैल्यू है, इसकी वैल्यू क्या है, 8 है for the current case. तो ये हमारा एक एक्सप्रेशन हो गया। सो ये हमारा एक एक्सप्रेशन है। सिमिलरली अगर हम यहाँ देखें बी प्लस ए, B plus ए की भी कुछ वैल्यू है, प्लस करके कुछ आएगी और एक लाइन है, तो ये हमारा एक एक्सप्रेशन है। 5 को भी हम एक्सप्रेशन कह सकते हैं, बट ये सिंगल लिटरल है तो इसको एक्सप्रेशन ना बोले तो बेटर है। अब स्टेटमेंट्स क्या होती हैं, कोई भी अगर हम कमांड लिख रहे हैं तो वो हमारी स्टेटमेंट की तरह कंसिडर करी जाती है। सो यहाँ पर जैसे हमने असाइनमेंट कराई, ये हमारी एक स्टेटमेंट हो गई। जो हमने प्रिंट कराई ये हमारी एक स्टेटमेंट हो गई। यहाँ पे हमने बी को वैल्यू असाइन करी, स्टेटमेंट हो गई। यहाँ पे हमने प्रिंट करा है, ये भी एक स्टेटमेंट हो गई। और कह सकते हैं यहाँ पर जो हमने ये फंक्शन को कॉल करा है ये भी हमारी एक तरह की स्टेटमेंट ही हो गई। सो यहाँ पर हमारे ऊपर एक फंक्शन बनाया था हमने इंडिया नाम का, उसको हमने यहाँ पर बुलाया है। यहाँ पर हमने उसको डिफाइन करा था डेफ से, यहाँ पर हमने उसको बुलाया, तो ये हमारी होती है फंक्शन की कॉल, यानी फंक्शन बनाना और फिर उसको कॉल करना, ये होता है हमारा फंक्शन कॉल। सो यहाँ पर हमने कुछ टर्मिनोलॉजीज पढ़ी हैं। अब ये आपके इंपॉर्टेंट क्या, ये तो मतलब एक तरह से बेसिक्स ही आपका, सो ये सब तो आपको पता ही होना चाहिए और बाद में आपको अपने आप फेमिलियर हो जाओगे इन सबसे। सो अब पढ़ते हैं इनपुट और आउटपुट। तो जब भी मैं कोई अगर प्रोग्राम बनाता हूँ तो उसके अंदर मेरे को बाहर की वैल्यूज़ चाहिए होती हैं। अगर हमारा प्रोग्राम बाहर की वैल्यूज़ यूज़ नहीं कर पा रहा तो इसका मतलब है कि वो अपने तक लिमिटेड रह जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एक कैलकुलेटर है और वो कैलकुलेटर आपसे नंबर ही नहीं ले सकता, तो वो किस काम का है। सो इनपुट कैसे कराते हैं, इनपुट के लिए हम बेसिकली इनपुट वर्ड यूज़ करते हैं। और ये क्या करता है, हमारा जो भी प्रोग्राम रन हो रहा है, जो भी इस बंदा इस प्रोग्राम को रन कर रहा है जिसको हम यूज़र कहते हैं, उससे ये एक इनपुट ले लेगा। सो इसने बोला इनपुट एंटर your age, तो जो इसको रन कर रहा है उसको दिखेगा एंटर your age और वो अपनी एज डाल देगा, मान लो 10 20, वो इसके अंदर आ जाएगी और वो एज को असाइन हो जाएगी। ये असाइनमेंट ऑपरेटर लगा हुआ है हमारा। तो जैसे मान लो यूज़र ने 10 डाला तो एज की वैल्यू हो जाएगी हमारी 10। सो यहाँ पर इसको वैल्यू 10 असाइन हो जाती है। अब ये 10 हमारा क्या है, 10 हमारा एक नंबर है या फिर बोल सकते हैं एक इंटीजर है। बट ऐसा नहीं होता, जब भी हम इनपुट कराते हैं ना तो इनपुट कहाँ से आता है, जनरली कीबोर्ड से आता है most of the time. So और कीबोर्ड से हम यही मान के चलते हैं कि कीबोर्ड से जो भी आएगा वो तो अल्फ़ाबेट ही होगा, अल्फ़ाबेट होगा या सेंटेंस होगा। तो हमारा जो डिफ़ॉल्ट इनपुट टाइप है वो STR होता है, यानी स्ट्रिंग होता है। सो अगर ये 10 आया ना, ये 10 भी अभी हमारा स्ट्रिंग है, ये नंबर नहीं है, ये हमारा स्ट्रिंग के अंदर है। सो ये चीज़ हमें याद रखनी है। अब अगर मैं प्रिंट करता हूँ एज, तो इससे हमारी वैल्यू प्रिंट हो जाएगी एज की, that is 10। अगर मैं करता हूँ print my age is age, अब ये जो माई एज is है ये हमारा इन्वर्टेड कॉमा में लिखा हुआ है, तो ये हमारा एज it is उठ के आ जाएगा माई एज is. और उसके बाद क्या है, डायरेक्ट एज है, इसमें कोई इन्वर्टेड कॉमा नहीं है, तो ये जाएगा इस वाले एज पे और इसकी वैल्यू कितनी है 10। अगर मैं लिखता हूँ print my name is Harsh, सबको मैंने अलग अलग इन्वर्टेड कॉमास के अंदर रखा है, तो इससे क्या प्रिंट होगा, my name is हर्ष, और सबके बीच में अपने आप गैप आ जाएगा, सबके बीच में अपने आप स्पेस आ जाएगा। तो ये एक देखने वाली चीज़ है। अब ये क्यों आता है ये अगली लाइन में देखते हैं। सो सिमिलरली नेक्स्ट लाइन में हमारा लिखा हुआ है my name is हर्ष और सबके ऊपर सेम इन्वर्टेड कॉमा लगे हुए हैं, बट लास्ट में एक वर्ड लिखा हुआ है सेप is equals to exclamatory. अब ये सेप क्या होता है, सेप हमारा होता है सेपरेटर। सेपरेटर मतलब जो इनको सेपरेट करेगा इन सारे ऑब्जेक्ट्स को। तो यहाँ पर आप देखोगे my name इस सब के बीच में सेपरेटर कौन है, एक्सक्लेमेटरी का सिंबल। अब यहाँ पे तो हमने कोई सेपरेटर नहीं दिया था, तो यानी जो डिफॉल्ट सेपरेटर होता है वो हमारा स्पेस होता है। सो हमें क्या याद रखना है, जो डिफॉल्ट सेपरेटर होता है वो हमारा स्पेस होता है, ठीक है। अब प्रिंट करा same my name is Harsh और इसमें लिख दिया एंड is equals to एक डैश दे दिया। अब एंड क्या होता है, एंड मतलब एंड में क्या आएगा, so my name is Harsh और लास्ट में एंड में एक डैश आ गया। अगर मैं यहाँ कुछ नहीं देता तो एंड में क्या आता, एंड में आता एंड लाइन। ये एंड लाइन क्या होता है, ये हमें कभी दिखता नहीं है, जैसे यहाँ पे दिख रहा था नहीं दिख रहा था, बट लास्ट में एक एंड लाइन है, मतलब कि अब जो भी आएगा वो इसके बाद से आएगा। एंड लाइन कैसा दिखता है हमारा, एंड लाइन ऐसा दिखता है, लेकिन वो दिखता नहीं है, वो होता है, ठीक है। एंड लाइन यानी नेक्स्ट लाइन से आएगा जो भी आएगा।
अब आप कोई भी लैंग्वेज ले लो और कोई भी लेवल ले लो, 11th class, 12th class, college level, एक क्वेश्चन आपको हमेशा दिखेगा, वो है हमारा टाइप कास्टिंग का, और पता नहीं क्यों इसे पूछते रहते हैं। टाइप कास्टिंग क्या होती है? Conversion of one data type into another, यानी एक डेटा टाइप को कन्वर्ट कर देते हैं दूसरे के अंदर। मतलब जैसे हमारा एक इंटीजर है, इंटीजर को हमने कन्वर्ट कर दिया फ्लोट के अंदर या स्ट्रिंग के अंदर, मतलब अलग अलग टाइप्स के अंदर कन्वर्जन चलती है। सो यहाँ पे आप देखोगे दो टाइप की कन्वर्जन होती है, एक होती है इम्प्लिसिट, इम्प्लिसिट मतलब जो अपने आप हो जा रही है, या फिर बोल सकते हैं इनडायरेक्टली हो रही है, वो होती है इम्प्लिसिट। इम्प्लिसिट में क्या हो रहा है, a is equals to 5.0, ये क्या पता चल रहा है, ये हमारा एक फ्लोटिंग पॉइंट है, फ्लोट है, ठीक है। B is equals to 4, ये क्या पता चल रहा है, एक इंटीजर है, तो एक इंटीजर है, एक फ्लोट है। अब मैंने करा c is equals to a plus b, a कैसा था, ये हमारा फ्लोट था और b हमारा इंट था। तो फ्लोट और इंट डायरेक्ट ऐड नहीं होंगे। फ्लोट और इंट को जब जो चीज़ पे ऑपरेशन हो रही है तो उन दोनों के ऊपर ऑपरेशन होने के लिए उन दोनों का डेटा टाइप सेम होना चाहिए। तो ये क्या करेगा, यहाँ पर b को भी फ्लोट में कन्वर्ट कर देगा। सो ये तो हमारा 5.0 था, अगर मैं b को, b जो हमारा 4 था उसको फ्लोट में कन्वर्ट करूँ तो ये भी हमारा 4.0 बन जाएगा। तो आंसर हमारा कितना आएगा, c is equals to 9.0, ठीक है, हमारा फ्लोट में कन्वर्ट हो गया। तो यहाँ पे एक इन कन्वर्जन हुई है, वो हुई है 4 से 4.0 में, इंट से फ्लोट में, और ये इनडायरेक्ट हुई है, अपने आप हुई है, मैंने नहीं करी, मैंने तो एक स्टेटमेंट लिखी थी, python ने अपने आप कर दी। एक्सप्लिसिट क्या होती है, जिसमें मैं python को खुद बोलूँ कि भाई कन्वर्ट करना है, कैसे करना है, ए की वैल्यू मैंने 5.0 दी, अब मेरे को बी की वैल्यू करनी है int of a, int of a मतलब ए का इंटीजर बना दो। तो ए क्या था 5.0, 5.0 का अगर मैं इंटीजर बना दूंगा तो क्या बनेगा, 5 बनेगा, तो मतलब पॉइंट वाला पार्ट हट जाएगा जो फ्लोट में होता है। सो टाइप कास्टिंग का क्वेश्चन ये बहुत ज़्यादा आता है, इसलिए मैंने वेरी इंपॉर्टेंट भी लिखा हुआ है। और क्या बस इसके अंदर यही लिखना होता है जितना यहाँ लिखा है कि कन्वर्जन ऑफ डेटा टाइप, पूरा लिखना, type casting is the conversion of one data type into another. Example दे देना किस टाइप की होती है और इनकी एग्जाम्पल दे देना ऐसे करके।